हेलो बच्चों, क्या हाल चाल, कैसी चल रही है पढ़ाई? तो आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं JEE Main 2013 का paper. ये पार्ट 5 होने वाला है। इससे पहले हमने ऑलरेडी 20 क्वेश्चन कर रखे हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं कि जब भी तुम्हारे सामने एक स्क्रीन पे क्वेश्चन आएगा, सबसे पहले उस क्वेश्चन को तुम्हें खुद से अटेम्प्ट करना है। जब तुम खुद से अटेम्प्ट करोगे तब तुम्हें आइडिया लगेगा कि क्या तुम्हें वो क्वेश्चन आता था या नहीं आता था। एंड let's say तुमने सोचा कुछ, आंसर आ गया, ठीक है। उसके बाद मेरी बातें सुन लो कि मैं किस तरीके से सॉल्व कर रहा हूँ। और अगर तुम्हें नहीं आता है, तुम पूरा गौर से सोचो कि मैंने किस तरीके से क्वेश्चन को पढ़ा, उसमें कौन-कौन से इंपॉर्टेंट पॉइंट थे जिसको मैंने नोटिस करा, एंड उससे मैंने कैसे रिलेट किया कि मैंने ये सारे कॉन्सेप्ट पढ़े हुए हैं इस चैप्टर का, इस कॉन्सेप्ट को मैं अगर अप्लाई करूंगा तो ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। तो इस तरीके से तुम्हें एक लाइन ऑफ थिंकिंग पता चलती जाएगी। जब लाइन ऑफ थिंकिंग पता चल जाती है ना, तो क्वेश्चन सॉल्व करना बहुत ही आसान हो जाता है, क्योंकि तुम तुरंत रिलेट कर पाते हो कि हाँ तुमने ये पढ़ा था, ये अप्लाई करूंगा, आंसर आ जाएगा। तो चलो यार वीडियो को स्टार्ट करेंगे। सबसे पहला क्वेश्चन हमारे पास स्क्रीन पे है एंड ये क्वेश्चन हमारे पास पीएनसी का है। जब तुम क्वेश्चन को पढ़ोगे, बोला गया है let T N be the number of all the possible triangles formed by joining the vertices of n sided regular polygon. If T of n plus 1 minus Tn is equal to 10, then the value of n is. Question ध्यान से देखना, उन्होंने एक Tn को डिफाइन किया एंड Tn क्या है, तो उनके हिसाब से Tn is basically what? Tn is number of all possible triangle जो कि बन सकते हैं n sided regular polygon के वर्टेक्स को ज्वाइन करके। अब तुम ऐसे सोचो, n sided regular polygon है, this means जब कोई भी रेगुलर पॉलीगन होता है तो वो सारे जितने भी वर्टेक्स होंगे वो सारे के सारे no three points will be collinear. ऐसा है क्या? तुम बोलोगे yes sir, no three points will be collinear. ठीक है, ओके। तो अगर मैंने इस सर्कल इसलिए बनाया ताकि मैं कोलिनियर पॉइंट ना बना दूं, तो तुम इस तरीके से सोचो कि मेरे पास एन डिफरेंट पॉइंट्स हैं जिसमें कि none of the three are collinear, कोई भी तीन कोलिनियर नहीं है। अब मुझे उनमें से कोई भी तीन पॉइंट सेलेक्ट करता हूं एंड उन तीनों पॉइंट को अगर लेट से ज्वाइन करता हूं तो क्या एक ट्रायंगल बनेगा? तुम बोलोगे हाँ सर। सिमिलरली लेट से ये पॉइंट ज्वाइन करता हूं, ये पॉइंट ज्वाइन करता हूं एंड ये वाला ही पॉइंट ज्वाइन कर लेता हूं, क्या फिर से एक ट्रायंगल बना? तुम बोलोगे yes sir. Okay, this means ये क्वेश्चन तो क्लास में बताया जाता है सबके कि तुम क्या करो, अगर एन डिफरेंट पॉइंट्स है, none of the three are collinear, तो N C three number of triangles बनेंगे। अच्छा, एन वर्टेक्स है, उनमें से मैंने कोई भी तीन वर्टेक्स सेलेक्ट कर लिया, एक ट्रायंगल बन जाएगा क्या? हाँ। This means हर एक सिलेक्शन के पीछे एक ट्रायंगल रहेगा क्या? हाँ। तो एन सी थ्री का मतलब क्या हो गया? N C three is equal to number of ways in which we can select तीन पॉइंट। अच्छा, जितने तरीके से तीन पॉइंट सेलेक्ट कर पाएंगे उतने तरीके से ट्रायंगल बन जाएगा, क्योंकि हर एक सिलेक्शन के पीछे कितने ट्रायंगल छुपे होंगे? एक। ओके, इसका मतलब इन्होंने जो ये टी एन दिया हुआ था वो क्या दिया हुआ था? N C three.
ओके, देन उन्होंने एक इक्वेशन दे दिया। उन्होंने बोला कि भैया ये जो टी एन है ये एक इक्वेशन सेटिस्फाई करता है, that is T of n plus one minus T N is equal to ten. T of n plus one, N के जगह क्या रिप्लेस करोगे, n plus one. So n plus one C three minus T of n that is N C three is equal to ten के बराबर। कोई दिक्कत नहीं। चलो n plus one C three क्या होगा भैया, तो तुम बोलोगे n plus one C three is n plus one का फैक्टोरियल डिवाइडेड बाय थ्री का factorial multiplied by n plus one minus three का factorial minus N C three क्या होगा भैया, तुम बोलोगे n factorial three factorial n minus three का फैक्टोरियल is equal to ten के बराबर गिवन है। अब देखो तुम्हारे पास एक ऑप्शन होता है, या तो इक्वेशन सॉल्व कर लो या फिर तुम किसी भी ऑप्शन को एन की वैल्यू पुट करो एंड आंसर निकाल लो। तुम्हें जो अच्छा लगता है वो कर लो। एग्जाम में तुम्हें क्या करना है, या तो एन की वैल्यू लेट से फाइव दे दी तो ये six C three minus six C three हो गया, फाइव सी थ्री। अब देख लो इसकी वैल्यू क्या टेन आ रही है, अगर आ रही है तो N is equal to five है। अच्छा अच्छा, इस दिस मीन्स अगर मैं इस इक्वेशन को सॉल्व करने जाऊँ तो सॉल्व तो कर ही लूंगा, एंड नहीं भी सॉल्व करना चाहूँ तो आंसर आ जाएगा। अच्छा, सॉल्व करने की कोशिश करें तो कैसे करोगे, तुम बोलोगे this is N minus two का factorial, N minus two factorial काटोगे तो n minus one into n into n plus one ऊपर रहेगा। ओके, यहाँ पे एन माइनस थ्री फैक्टोरियल काटोगे तो तुम्हारे पास आएगा n minus two into n minus one into n रहेगा। ओके, दोनों में क्या कॉमन है, n into n minus one, तुम n into n minus one common ले लोगे एंड नीचे थ्री फैक्टोरियल डेट is six भी कॉमन है, ब्रैकेट के अंदर जाएगा n plus one minus n minus two is equal to ten. Okay, so इस क्वेश्चन को सॉल्व करना बहुत ही आसान हो चुका है हमारे लिए। N into n minus one upon six, n का कटेगा one minus minus plus three, so three into two this is equal to ten. तो यहाँ से मुझे पता चला n into n minus one is equal to twenty, तो ये five into four is equal to twenty होता है, मुझे डायरेक्टली आंसर दिख रहा है। सो एन की वैल्यू फाइव होगी। एंड तुक्के से हमने अज्यूम जो किया था n is equal to five, exactly वही आंसर भी आ गया। कोई दिक्कत इस क्वेश्चन में नहीं होनी चाहिए। इस क्वेश्चन में तुम्हें क्या आना चाहिए था, सिर्फ सिर्फ और सिर्फ तुम्हें ये पता होना चाहिए था कि भैया नंबर ऑफ ट्रायंगल्स बनते कितने हैं। पीएनसी का सिर्फ और सिर्फ इतना ही यूज था कि नंबर ऑफ ट्रायंगल्स बनते कितने हैं, that is N C three. अगर तुम्हें ये पता चल गया कि एन सी थ्री आने वाला है नंबर ऑफ ट्रायंगल्स, तब तो ये एक इक्वेशन सॉल्व करना था फैक्टोरियल में, जो कि सॉल्व करने I guess सबको आता होगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास Complex Number का क्वेश्चन है। Complex Number से बहुत सारे बच्चे डरते हैं एंड बहुत सारे बच्चों का ये फेवरेट टॉपिक भी होता है, ठीक है। जिनको समझ में आ जाता है कि एक बार Complex Number को किस तरीके से ट्रीट करना है, उनके लिए फेवरेट टॉपिक हो जाता है। तो इस Complex Number को देखो एंड बोला गया है if z is a Complex Number of unit modulus, ठीक है, एक Complex Number है z एक यूनिट मॉडुलस का and argument theta, this means mod z की वैल्यू कितनी दी हुई है, 1। अच्छा, आर्ग्यूमेंट ऑफ z कितनी दी हुई है, तुम बोलोगे थीटा। सर इतना पता है मुझे, argument of z is equal to theta and mod z is equal to 1। Then बोला गया आर्ग्यूमेंट ऑफ एक और Complex Number that is 1 plus z divide by 1 plus z bar का आर्ग्यूमेंट बता दो भैया। अच्छा, मुझे इस चीज को देख के एक चीज याद आई, क्या मैंने देखा यार मॉड जेड की वैल्यू गिवन है, मॉड जेड की वैल्यू अगर 1 होती है that is unimodular Complex Number होता है, तो वहां पे तुम्हें बताया जाता है कि z is same as 1 upon z bar। ऐसे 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 कैसे, ऐसे ऐसे इसलिए क्योंकि हमें पता है कि मॉड जेड का होल स्क्वायर कितना होता है, 1। अच्छा सॉरी, मॉड जेड का होल स्क्वायर कितना होता है, z multiplied by z bar। Mod z का whole square z multiplied by z bar होता है एंड मॉड z is 1, तो 1 का square is 1, this means z multiplied by z bar की वैल्यू कितनी है, 1 है। This means z is equal to कितना है, 1 अपॉन z बार है। This means अगर मैं इस चीज को सिंप्लीफाई करना चाहूँ तो I can say this is argument of 1 plus z को z ही रहने दो, इसको लिख दो z बार को 1 upon 1 by z, and I guess सबको अब दिख रहा होगा कि this is बहुत ही सिंपल चीज, 1 plus z divide by z plus 1 divide by z, जो कि z plus 1 का कटेगा, this is same as argument of z, and argument of z तो अभी तुरंत बताया गया कितना है, थीटा। कितना सिंपल क्वेश्चन, Complex Number का क्वेश्चन, बहुत ही सिंपल, बहुत ही आसानी से हमने सॉल्व कर लिया, ठीक है। बस तुम्हें एक फंडा पता होना चाहिए था कि मॉड जेड का whole square is equal to z z bar होता है। This means कि अगर मेरे पास एक Complex Number है एंड उसका मॉडुलस की वैल्यू गिवन है and z and z bar में बात चल रही है, तो जरूर मैं इस फंडे को यूज़ करूंगा। दूसरा तरीका क्या हो सकता है, एक बच्चा एज्यूम कर ले जेड को कि sir z is r into e to the power iota theta होता है, जहाँ पे आर की वैल्यू 1 है and iota theta, so z is e to the power iota theta, so z bar will be e to the power minus iota theta. And तुम क्या करो, इन दोनों को यहाँ पे पुट कर दो and you will get directly e to the power iota theta type चीज, समझे। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन मूव करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है यार अपने पास एरिया अंडर द कर्व का। बोला गया एरिया इन स्क्वायर यूनिट, उन्होंने पहले ही बता दिया स्क्वायर यूनिट में ये एरिया आएगा और ऑब्वियस सी बात है। बाउंडेड बाय द कर्व्स, दो कर्व दिए हुए हैं, y is equal to root x जो कि बहुत ही सिंपल कर्व है हमारे लिए, और एक लाइन गिवन है।
and x axis. Okay, तो एरिया अंडर द कर्व का क्वेश्चन जब भी आता है हमें क्या करना होता है, एक डायग्राम बनाना होता है, बहुत ही प्यारा सा डायग्राम बनाने के बाद सब कुछ दिख जाता है क्लियरली, किस चीज़ को इंटीग्रेट करना है, कौन सा एलिमेंट लेना है, हॉरिजॉन्टल या फिर vertical, everything will be crystal clear. समझ में आई बात? चलो डायग्राम बनाएँ, ठीक है बनाते हैं। डायग्राम ध्यान से बनाएँगे। Y is equal to root x का ग्राफ कुछ ऐसा होता है, आधा पैराबोला होगा क्योंकि y square is equal to x है, y square is equal to x is y square is equal to four a x type, लेकिन y सिर्फ और सिर्फ रूट एक्स है तो नेगेटिव वाला हट जाएगा, सिर्फ रूट एक्स का ग्राफ ऊपर वाला हो जाएगा। ओके नेक्स्ट, ये पॉइंट मुझे पता है zero comma zero, two y minus x plus three is equal to zero. इसको x की वैल्यू जीरो डालोगे तो y की वैल्यू आती है minus three by two, x की वैल्यू जीरो डालोगे तो y की वैल्यू आती है minus three by two, zero comma minus three by two, and y की वैल्यू जीरो डालोगे तो x की वैल्यू आती है थ्री, y की वैल्यू जीरो डालोगे तो x की वैल्यू आती है थ्री। ओके, दिस मीन्स ये जो लाइन आएगा कुछ तो ऊपर की तरफ जाएगा एंड ऐसा, ठीक है। ओके, तो ये पॉइंट मुझे पता है, ये पॉइंट मुझे पता है। आगे देखते हैं, ये पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन निकाल लेंगे। ये पॉइंट मुझे पता है जीरो कॉमा जीरो है। मुझे कौन सा एरिया चाहिए, and x axis, area bounded between this, this and x axis, वो तो ये वाला एरिया है, मुझे यही एरिया निकालना है। अब ये एरिया निकालना है अगर, तो मुझे पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन बहुत ही अच्छी तरीके से पता होना चाहिए। This is three comma zero. अच्छा, ये थ्री कॉमा जीरो है, ये वाला पॉइंट कैसे आएगा, दोनों कर्व को सॉल्व करना पड़ेगा। क्या करे, सॉल्व करे या ना करे, तुम बताओ, सॉल्व करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? आ, okay, two y minus x के जगह मैं क्या लिखूंगा ना, y square plus three is equal to zero. तो यहाँ से y square minus two y minus three is equal to zero. Y की वैल्यू माइनस वन डालते हुए जीरो आता है, this means y plus one multiplied by y minus three is equal to zero. Y की वैल्यू या तो माइनस वन आई या तो थ्री। वाई की वैल्यू या तो माइनस वन, और माइनस वन क्यों आई, क्योंकि ये कर्व नीचे जाता तो यहाँ पे एक पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन होता, एंड ये जो थ्री आया तो दिस इज पॉइंट थ्री। तो y की वैल्यू थ्री है तो x की वैल्यू कितनी है, नाइन है ना। Y की वैल्यू थ्री है, एक बार y की वैल्यू थ्री है तो x की वैल्यू नाइन है, तो नाइन कॉमा थ्री।
ठीक है, तो ये पॉइंट आ गया। अब देखो ओवरऑल हमें एरिया निकालना है, सारे पॉइंट्स पता चल चुके हैं। अब मेन फंडा आता है कि भाई एलिमेंट्स लेने आते हैं या नहीं तुम्हें। एलिमेंट्स लेने के लिए या तो हम हॉरिजॉन्टल एलिमेंट्स ले सकते हैं या तो वर्टिकल एलिमेंट्स ले सकते हैं, X R minus X left ये सब करते रहेंगे, ठीक है। अब जब तुम एलिमेंट लेने जाओगे, तुम्हें सोचो, अगर तुमने सोचा कि मैं वर्टिकल एलिमेंट लूंगा, वर्टिकल एलिमेंट लोगे डी एक्स का, तो तुम्हें दिख रहा है यहाँ तक, यहाँ तक तो बहुत सही चलेगा। इसके बाद वाई डाउन ही चेंज हो जाएगा, y up minus y down यहाँ तक का कुछ और इंटीग्रेशन आएगा, एंड यहाँ के बाद में वाई अप तो ये रहेगा, वाई डाउन कुछ और हो जाएगा, अल्टीमेटली इंटीग्रेशन हो जाएगा। तुम क्या करोगे, 0 से 3 तक एक्स में जाओगे, देन 3 से 9 तक जाओगे, ठीक है, एंड दोनों time y up minus y down निकालोगे। लेकिन यही तो हमें आसान बनाना है, हमें बोलना है कि नहीं मैं ऐसे एलिमेंट क्यों लूँ, मैं अगर हॉरिजॉन्टल एलिमेंट लेता हूँ तो I can see कि भाई डी वाई का एलिमेंट लेता हूँ, वाई की वैल्यू कहाँ से कहाँ तक, तो मैं बोलूँगा 0 से 3 तक X right minus X left हमेशा सेम चीज़ आ रहा है। दिस मीन्स वाई की वैल्यू 0 से 3, X right, X right is what, X right is two y plus three minus X left, X left is what, Y square का इंटीग्रेशन डी वाई। सिंपल, ये एरिया आ जाना चाहिए अपना। सो दिस इज टू वाई का integration is y square by two and two से टू कट जाएगा, plus three y minus y cube by three. Zero से थ्री लेना है, जीरो डालने पे सब जीरो आ जाएगा, थ्री डालने पे जो भी आंसर आना चाहिए आ जाना चाहिए। Nine plus nine minus three into three into three that is nine minus nine, ठीक है। सो दिस इज नाइन। एरिया अल्टीमेटली आना कितना चाहिए, नाइन, ऑप्शन नंबर ए। तो सिंपल क्वेश्चन था, सॉल्व हो गया, कोई टेंशन की बात नहीं है। आई होप तुम लोगों को समझ में आ रहा होगा, समझ में आ रहा है और चाहते हो कि इस तरीके की सीरीज आते रहे, जितने भी प्रीवियस ईयर है सारे के सारे अगर मैं सॉल्व कर दूं तो चैनल को लाइक करो, शेयर करो दोस्तों के साथ एंड सब्सक्राइब करो यार। सब्सक्राइब करोगे तभी मुझे भी मोटिवेशन आता है, कमेंट करोगे, लाइक करोगे तभी लोगों तक रीच कर पाएंगे हम लोग, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। मुझे नहीं लगता है कि यूट्यूब पे कोई भी ऐसा चैनल है जिस पे सारे के सारे पीवाईक्यू डाले हुए हैं, एक एक क्वेश्चन डिटेल में डिस्कस किया हुआ है, ठीक है। तुम्हें पीडीएफ वगैरह मिल जाएगा, एक दो ईयर्स का मिल जाएगा, रिसेंट ईयर्स के मिल जाएंगे, लेकिन 2010 के बाद सारे ईयर्स के मिलना बहुत मुश्किल है, ठीक है। तो चलो इस क्वेश्चन को देखते हैं। ये क्वेश्चन है अपना मैट्रिक्स एंड डिटर्मिनेंट का। हमारे पास एक मैट्रिक्स गिवन है पी, जो कि बहुत ही प्यारा सा, उसमें एक चीज अननोन है, डेट इज अल्फा। एंड ये जो मैट्रिक्स है, this matrix is adjoint of a three cross three matrix है। दिस मीन्स Adjoint of matrix A is P, लिख लेता हूं मैं, लिखने में क्या ही जाता है। Adjoint of matrix A is P. आगे देखना भैया, and determinant of A is equal to 4। Determinant of A given है, ना कि डिटर्मिनेंट ऑफ पी, ठीक है। Then alpha की वैल्यू पूछिए। अब देखो यहाँ पे मेजर एक सिंपल सा फॉर्मूला है जो अगर बच्चों को याद रहेगा तो क्वेश्चन सॉल्व करना बहुत ही आसान है। हमें ये पता होना चाहिए कि एडजॉइंट ऑफ ए का डिटर्मिनेंट जो होता है वो डिटर्मिनेंट ऑफ ए से रिलेटेड होता है, उस पर पावर एन माइनस वन होता है, जहाँ पे एन क्या है तो उस मैट्रिक्स का क्या एम क्रॉस एन जो है three cross three, third order matrix है या फोर्थ ऑर्डर का या फिफ्थ ऑर्डर का, लाइक दिस। यहाँ पे एन की वैल्यू तो 3 है, तो थ्री माइनस वन टू, ये तो बहुत सिंपल हो गया। एडजॉइंट ऑफ ए का determinant is determinant of A का whole square. Adjoint of A तो पी है, पी का डिटर्मिनेंट is same as 4 का square 16। Okay simple. This means इस क्वेश्चन में सिर्फ इसका डिटर्मिनेंट को निकाल के इसके स्क्वायर के बराबर कर देना था। इसका डिटर्मिनेंट निकाल लेते हैं, 1 multiplied by row and column गया, three into four twelve minus three into four twelve minus alpha, alpha करोगे तो इसका रो एंड कॉलम गया, तुम बोलोगे 1 into four that is four minus two into three that is six. Then तुम बोलोगे ये रो एंड ये कॉलम that is 3 के साथ plus, then 1 into four is four minus three into two is six. Okay is equal to 4 का square that is 16, 12 minus 12 0, 4 minus 6 minus 2, minus 2 into minus alpha is 2 alpha, 4 minus 6 is minus 2, minus 2 into 3 is minus 6 is equal to 16. तो 2 alpha is equal to 22, alpha is equal to 11. Option number 2. आसान क्वेश्चन, सिर्फ तुम्हें क्या याद होना चाहिए था, एडजॉइंट ऑफ ए का डिटर्मिनेंट जो होता है मैट्रिक्स के डिटर्मिनेंट पावर एन माइनस वन के बराबर होता है। ओके चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करेंगे। एंड ये आखिरी क्वेश्चन है आज के वीडियो का, एंड देखने में भी बहुत खतरनाक है, लेकिन चलो हम लोग तो बहुत ही आसानी से कर लेंगे इसको। अब देखो इस क्वेश्चन को मल्टीपल वे से किया जाता है, मैं एक मेथड बताऊंगा एंड मैं मल्टीपल मेथड मैं तुम्हें आइडिया दे दूंगा कि इस तरीके से भी सोचा जा सकता था, एसओटी से भी सोचा जा सकता था, ये सब। एबीसीडी एक ट्रेपेजियम है, ABCD is a trapezium such that AB and CD are parallel. बहुत मस्त, AB and CD are parallel. तो किसको क्या लेना है बताओ, A B C D, A B and C D are parallel. Okay, B C is perpendicular to C D, B C is perpendicular to C D. Okay, तो कुछ इस टाइप से बनाना पड़ेगा मुझे।
इस टाइप का ट्रेपेजियम हो जाएगा। A B C D, B C is perpendicular to C D, A B is parallel to C D. Okay, angle A D B is equal to theta, angle A D B is equal to theta, ये एंगल पूरा का पूरा थीटा से बराबर। ओके, ए डी बी है ना, ए डी बी, हाँ। B C is equal to P, ये पी है, C D is equal to Q, तो ये वाला कितना आ जाएगा, P square plus Q square का रूट अंडर, जो पता है हमने लिख लिया। देन हमें पूछा गया A B is equal to what, इस ए बी का लेंथ मुझे बताना है। ओके, सिंपल है, ए बी का लेंथ बता दूंगा मैं। तुम यहाँ से तो एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करो पहले, जैसे ही परपेंडिकुलर ड्रॉ करोगे, लेट से एम पे कट हुआ, दिस मीन्स एम बी का लेंथ मुझे पता चल गया Q, and let से A M is equal to है एक्स, तो ए बी का लेंथ कितना आ जाएगा अल्टीमेटली, तुम बोलोगे सर क्यू प्लस एक्स, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। जो जो दिख रहा है करते जा रहे हैं। अभी तक थीटा क्या हम लोग बोल सकते हैं थीटा को बाइसेक्ट करेगा? नहीं, बिल्कुल नहीं। ओके, और आगे देखेंगे, सिंस ये दोनों पैरेलल है, ओके, तो यहाँ पे मुझे क्यू पता है तो मुझे डी एम पता चल जाएगा, है ना। D M will be equal to, D M will be equal to root under इसका square, that is P square plus Q square, तो डी एम तो आ गया ना पी के बराबर directly, D M is equal to P, ये तो गिवन है सी बी के बराबर। ओके, तो यहाँ पे एक रेक्टेंगल बन रहा है, ये 90 डिग्री हो गया, ये रेक्टेंगल बन रहा है और ये 90 डिग्री हो गया। अच्छा, ये टोटल थीटा था, ये टोटल थीटा था, तो लेट्स से ये अल्फा है, या फिर एक काम करते हैं ये अल्फा है, तो यहाँ से मुझे टेन अल्फा पता चल जाएगा ना, tan alpha is equal to P upon Q, एक चीज पता चल जाएगा अगर मैंने एक अल्फा एंगल एज्यूम किया तो। अच्छा, ये अगर अल्फा है तो ये पूरा 90 डिग्री है, तो ये हो जाएगा 90 डिग्री माइनस अल्फा। हाँ सर, अच्छा वो भी छोड़ो, ये अगर अल्फा है तो ये एंगल भी अल्फा हो जाएगा, बोलोगे हाँ सर। अच्छा, ये टोटल थीटा है तो ये एंगल क्या पता चल जाएगा, तुम बोलोगे हाँ, this angle will be 180 degree minus theta plus alpha. अच्छा बात, 180 degree minus theta plus alpha. तो tan of 180 degree minus theta plus alpha की वैल्यू भी पता चल गई, P upon X. Okay, ADM triangle में। अच्छा, tan 180 degree minus theta होता क्या है? 180 degree minus theta is minus tan theta, minus tan theta is equal to P upon X. Okay, tan 180 degree minus theta is minus tan theta. अच्छा, tan अल्फा मुझे पता है, मुझे tan थीटा के टर्म में आंसर तो चाहिए, मुझे अल्टीमेटली चाहिए x। तो x पता चल गया मुझे, x will be equal to minus p upon tan of theta plus alpha. Tan alpha की वैल्यू मैं यहाँ सब्सटीट्यूट कर दूंगा, आ गया। तो minus p upon tan theta plus tan A plus tan B divided by 1 minus tan A tan B. ये तो x की वैल्यू आ गई, x की वैल्यू आ जाएगी तो ए बी आ जाएगा। तो x will be equal to minus of p times 1 या p times tan theta into tan alpha कितना आया था p upon q minus 1 divide by tan theta plus p upon q. Okay, इसको सिंप्लीफाई करो, p को अंदर ले जाओ, p square into tan theta minus q divide by q times tan theta plus p. मैंने एलसीएम ले लिया एंड ऊपर नीचे q से मल्टीप्लाई कर दिया। सो अल्टीमेटली आंसर आ गया अपना, लेकिन सारे के सारे answer sine theta and cos theta के टर्म में। तो sine theta and cos theta के टर्म में डालेंगे, ए बी चाहिए मुझे, तो A B will be equal to, A B will be equal to x that is P square tan theta, tan theta is sine theta upon cos theta minus q divide by q times sine theta upon cos theta plus P plus Q, plus Q ना, एक्स प्लस क्यू, ठीक है। अब आसान हो जाएगा, ऊपर नीचे कॉस थीटा से मल्टीप्लाई करो, P square into sine theta minus Q cos theta divide by Q sine theta plus P cos theta plus Q. तो इसको सिंप्लीफाई करेंगे, नीचे आ जाएगा Q sine theta plus P cos theta P square sine theta minus Q times cos theta plus Q square sine theta plus P Q cos theta, ठीक है। ओके, आंसर आ गया अपना लग रहा है, है ना। हम्म। तो नीचे Q sine theta plus P cos theta किसमें, Q sine theta plus P cos theta, Q sine theta plus P cos theta, Q sine theta plus P cos theta, तो ये दोनों में से ही कोई आंसर होगा। P square plus Q square cos theta, P square plus Q square into sine theta. Okay, देख लेते हैं। तो इधर से आ गया P square plus Q square into sine theta minus Q cos theta plus P Q cos theta. मेरे हिसाब से यहाँ पी क्यू आना चाहिए, देखो कुछ मेजर मिस्टेक हुआ होगा, हाँ यहाँ पी क्यू आना चाहिए। पी जब हमने मल्टीप्लाई किया तो यहाँ पी क्यू आएगा, P Q P Q P Q and P Q cos theta cut जाएगा, ये कट जाएगा, तो अल्टीमेट आंसर आ जाएगा हमारे पास ये। तो ये कौन सा ऑप्शन है? ऑप्शन नंबर ए। हाँ भाई, तो ये तो एक क्वेश्चन था, हमने ट्रिग्नोमेट्री लगाया, सॉल्व हो गया क्वेश्चन, ठीक है। इसको अलग तरीके से भी कर सकते हैं, पी एंड क्यू की वैल्यू एज्यूम कर ले, लेट से कोई वैल्यू एज्यूम कर लिया, थीटा की वैल्यू एज्यूम कर लिया, हो जाएगा क्वेश्चन। तीसरा तरीका हो सकता है एसओटी लगा दे, A B C, B C D triangle में एसओटी लगा दे एंड ए बी डी ट्राइंगल में डायरेक्टली एसओटी लगा दे, उससे भी हो जाएगा sine rule and cosine rule से, ठीक है। ओके, मतलब कोसाइन रूल लगाएंगे ए बी डी ट्राइंगल में तो हो जाएगा, तो हाँ हो जाएगा। तो क्वेश्चन थोड़ा लेंदी था लेकिन हमने अल्टीमेटली कर लिया। इससे पहले क्वेश्चन जो भी थे बहुत ईजी ईजी थे और बहुत ही आसानी से सॉल्व हो गए। तो यहाँ पे ये वीडियो ख़त्म करते हैं। अगर समझ में आया है तो चैनल को शेयर करो दोस्तों के साथ ताकि उनका भी फ़ायदा हो पाए। चैनल को सब्सक्राइब करो एंड वीडियो को लाइक करो। चलो पढ़ते रहो, मचाते रहो, ऑल the best.